Welcome to Carb academy. और आज के इस वीडियो में क्लास छठवीं का गणित Prashnavali 3.3 का क्वेश्चन नंबर तीन से सॉल्व करेंगे। पार्ट वन में हमने क्वेश्चन वन और टू को किया था, बहुत ही अच्छे से हम लोग सारे कंसेप्ट सीख गए थे। अब हम इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर थ्री को सॉल्व करेंगे। और थ्री जो क्वेश्चन है, यदि आप पार्ट वन देख लिए होंगे तो खुद से भी कर सकते थे, ठीक है। क्यों? क्योंकि देखिए क्या बोला है, विभाज्यता के जांच के नियमों द्वारा जांच कीजिए कि निम्नलिखित में से कौन सी संख्या छः से विभाज्य है। तो यदि आपको प्रश्न संख्या एक समझ में आ गया होगा तो प्रश्न संख्या तीन को बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आप बहुत अच्छे से बना सकते हो। लेकिन कोई नहीं, यदि आप लोगों से नहीं बना है तो मैं part 2 वीडियो बना दिया हूँ और आप देखिए, सारे प्रश्न को समझिए, ठीक है। आइए तो पहले तो एक बार याद दिला दें कि छः से जब कोई संख्या कटती है, देखिए इससे पहले मैंने वीडियो बनाया था छः से कटाने वाला और आप लोगों को बहुत अच्छे से समझाया था, लेकिन एक बार फिर मैं आप लोगों को बताने की कोशिश करूंगा कि छः से विभाज्य कैसे होती है, ठीक है। तो देखो, छः से विभाज्य होने के लिए कोई भी संख्या यदि वो दो से और तीन से विभाजित हो, दो से और तीन से विभाजित हो, तो समझो कि हमारा छः से भी विभाजित हो जाएगा। छः से विभाजित होने की जो तरीका होता है, जो ट्रिक होता है, वो क्या कहता है भाई, छः से वैसी संख्या विभाज्य होगी जो संख्या दो और तीन से विभाज्य हो, समझो कि छः से भी विभाज्य हो जाएगा। तो दो और तीन का ट्रिक क्या होता है भाई, दो का ट्रिक होता है कि जिसके इकाई स्थान पर जीरो, दो, चार, छः और आठ हो, समझो कि दो से विभाज्य है। और तीन से कैसे चेक कर सकते हो, उन संख्या को जोड़ करके यदि जो आंसर आया वो तीन से विभाज्य है तो समझो कि तीन से कट जाएगा। अब जब दोनों से कट जाएगा, दो और तीन दोनों से कट जाएगा, समझो कि छः से विभाजित हो जाएगा। सिर्फ एक से होगा, एक से नहीं, तो फिर वो छः से विभाज्य नहीं होगा। आइए हम सारे क्वेश्चन को बताएंगे और बहुत ही अच्छे से आप लोग को समझ में भी आएगा, गारंटी के साथ। देखो तो अब इसके इकाई का स्थान पर क्या है भाई, चार है, तो समझो कि दो से कटेगा। अब दो से कटेगा तो तीन से भी चेक करना होगा ना, इसको जोड़ेंगे तो चार और चार आठ, आठ और एक नौ, नौ और सात कितना हो गया, नौ और सात सोलह, सोलह और नौ, सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस और दो सत्ताईस। तो देखो ये जो जोड़ने पर सत्ताईस आया, क्या सत्ताईस तीन से विभाज्य है? बिल्कुल है। तो दो से भी विभाज्य है और तीन से भी विभाज्य है, तो समझो कि यह संख्या छः से भी विभाज्य होगा, यह छः से, यह छः से विभाज्य, यह छः से विभाज्य है, यह छः से विभाज्य है। समझ गए। अब चलिए अब हम इस प्रश्न को बनाएंगे। तो जिसके इकाई के स्थान पर जीरो दो चार छः आठ, आठ है तो दो से विभाज्य होगा। अब इनको जोड़ेंगे तीन से चेक करने के लिए, आठ पाँच तेरह, तेरह दो पंद्रह और एक सोलह, सोलह तीन से विभाज्य होगा नहीं होगा। तो फिर देखो दो से हो रहा है, तीन से नहीं हो रहा है, तो यह संख्या छः से विभाज्य नहीं होगा। लिखेंगे यह छः से, यह छः से विभाज्य, यह छः से विभाज्य नहीं है, यह छः से विभाज्य नहीं है। अब इनको चेक करेंगे। अब जिसके इकाई के स्थान पर ही पाँच आ गया तो दो से नहीं कटेगा, तो तीन से चेक करने की जरूरत ही नहीं है। तो बोलेंगे यह छः से विभाज्य, छः से विभाज्य नहीं है, छः से विभाज्य नहीं है। अब इसको चेक करो, इसके भी इकाई के स्थान पर तीन है तो ये भी क्या होगा, छः से विभाज्य नहीं होगा। यह छः से विभाज्य, ट्रिक मालूम रहेगा देखते ही बता दोगे, विभाज्य नहीं है। ठीक है, अब इसके इकाई के स्थान पर दो है तो दो से तो विभाजित होगा। अब तीन से चेक करने के लिए क्या करेंगे, जोड़ेंगे। पाँच दो सात, सात और तीन दस और एक ग्यारह, ग्यारह और नौ बीस, बीस तीन से कटेगा नहीं कटेगा, तो फिर हमारा यह छः से विभाज्य नहीं होगा। यह छः से विभाज्य, यह छः से विभाज्य नहीं है, छः से विभाज्य नहीं है। अब ये जीरो है तो दो से तो कटेगा। अब इसको जोड़ेंगे, जीरो और पाँच पाँच, पाँच और सात बारह, बारह आठ बीस, बीस और सात सत्ताईस, तो तीन से कट जाएगा सत्ताईस, तो समझो दो और तीन से कट रहा है तो छः से भी कटेगा। यह छः से विभाज्य, छः से विभाज्य है, यह छः से विभाज्य है। आगे चेक करेंगे, दो से कटेगा चार है तो चार और आठ बारह, बारह और एक तेरह, तेरह और नौ तेरह नौ तेरह सात बीस और दो बाईस, बाईस और सात उनतीस और एक तीस, तो तीन से भी कट जाएगा तीस, तो फिर हमारा यह छः से विभाजित हो जाएगा। यह छः से विभाज्य, छः से विभाज्य है। ये देखो इसके इकाई के स्थान पर तीन आ गया, यानी दो से नहीं कटेगा तो फिर छः से विभाजित नहीं होगा। या छः से विभाजित, छः से विभाज्य नहीं है, छः से विभाज्य नहीं है। इसका अंत में जीरो है, दो से तो कटेगा। अब तीन से चेक करने के लिए जोड़ देंगे, एक और दो तीन, तीन और नौ बारह, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह और छः इक्कीस, इक्कीस तीन से कटेगा ना, तो समझो कि हमारा दो से भी कट गया, तीन से भी कट गया, तो छः से भी कटेगा। या छः से विभाज्य, या छः से विभाज्य है। अब ये देखो दो से कटेगा तो तीन से चेक करने के लिए जोड़ेंगे ना, दो पाँच सात, सात और आठ पंद्रह, पंद्रह और सात बाईस और एक तेईस, नहीं कटेगा तीन से, तो छः से भी विभाजित नहीं होगा। यह छः से विभाज्य, यह छः से विभाज्य नहीं है। आपको जोड़ने सही आना चाहिए, थोड़ा सा गलती होगा फिर आपका गलत गलत ही हो जाएगा, ठीक है। एक बार जोड़ लूँ का, आठ आठ सोलह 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 और पाँच इक्कीस दो तेईस, नहीं कटेगा। सही से जोड़ोगे तो आंसर सही आएगा, गलत जोड़ दोगे गलत हो जाएगा सारा चीज़। तो प्रश्न संख्या जो तीन था हम लोग का कंप्लीट हो गया। अब प्रश्न संख्या चार को देखेंगे। चार क्या है प्रश्न, एक बार पढ़ो कि विभाज्यता के जांच नियमों द्वारा ज्ञात कीजिए कि निम्नलिखित में कौन सी संख्या ग्यारह से विभाज्य है। आइए ग्यारह से विभाज्य चेक करने में और मजा आता है। ऐसा क्या है भाई ग्यारह में, तो थोड़ा सा कठिन लगता है बच्चों को, तो हमें बताने में मज़ा आता है। समझो पढ़ो, ठीक है। देखो चौवन पैंतालीस है, अब इसको ग्यारह से चेक करना है, तो पहले मैं आपको रूल पढ़ाऊंगा ना कि कैसे चेक किया जाएगा। देखो चौवन पैंतालीस पहले भी पढ़ाया हूँ। ग्यारह से चेक करने के लिए इसका रूल होता है कि जब भी हमारा, ठीक है, आ, इसमें कौन कौन सम और विषम होता है, तो पहला स्थान पर क्या होता है विषम, तीसरा स्थान पर क्या होता है विषम, और पांचवा स्थान पर जो आएगा क्या होगा विषम, दूसरा स्थान, चौथा स्थान, उसके बाद छठवां स्थान क्या होगा सम होगा। तो इसमें क्या होता है कि पहले सम वाला स्थान को एक साथ जोड़ देंगे, तो चार और पाँच नौ हो गया। अब विषम वाला को घटा देंगे, पाँच और पाँच दस, जोड़ करके घटा देंगे, तो नौ में से दस जाएगा, माइनस एक आएगा। अब यहाँ पर जो संख्या आएगा यदि ग्यारह से विभाजित है तो समझो कि वो पूरा का पूरा संख्या भी ग्यारह से विभाज्य हो जाएगा, या यहाँ पर जीरो आ गया तो समझो कि ग्यारह से विभाज्य हो जाएगा। आइए मैं चेक करता हूँ।
ये तो पता चल गया ना कि माइनस एक आ गया तो ये हमारा विभाज्य नहीं होगा। तो लिखेंगे यह ग्यारह से विभाज्य नहीं है, ग्यारह से विभाज्य नहीं है। आप बस डायरेक्ट लिख दो, रफ में अपना काम कर दो, ठीक है। बी नंबर देखो क्या है, बी नंबर है एक सौ आठ चौबीस, एक सौ आठ चौबीस। आइए हम रफ में जाएंगे, एक सौ आठ चौबीस को लिखेंगे। या जानते हो मैं यहीं पर सॉल्व कर देता हूँ ताकि आप लोग को पता भी रहेगा, ठीक है। इसको मैं यहीं पर सॉल्व करता हूँ। क्या करेंगे, सबसे पहले सम वाला स्थान को लिखेंगे, दूसरा चौथा, तो क्या है जीरो प्लस टू है, और माइनस कर देंगे विषम वाला, एक प्लस आठ और प्लस चार है, तो क्या आएगा जीरो और दो दो माइनस आठ और एक नौ, नौ और चार तेरह, यहाँ पर क्या आ जाएगा माइनस ग्यारह आ जाएगा। और माइनस ग्यारह आया है, ग्यारह से विभाजित हो जाएगा, तो लिखेंगे यह ग्यारह से विभाज्य है, ये पूरा संख्या क्या ग्यारह से कट जाएगी, ग्यारह से विभाज्य है। आ रहा है ना बनाने में मजा, बहुत आसान है, ठीक है। बी कंप्लीट। सी देखो, सी है इकहत्तर अड़तीस, इकहत्तर अड़तीस नौ सौ पैंसठ, नौ सौ पैंसठ। अब चलो इसको सॉल्व करो। सबसे पहले क्या करेंगे, विषम वाला, तो एक है, आठ है और छः है, एक आठ छः को एक साथ जोड़ लिया, माइनस विषम वाला सात तीन, सात प्लस तीन और नौ और पाँच। इसको करो तो आठ और एक नौ, नौ छः पंद्रह, माइनस सात तीन दस, दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह और नौ, पंद्रह नौ चौबीस। अब घटाओ तो क्या आएगा, पंद्रह नौ चौबीस, तो नौ आएगा यहाँ पर, क्या आएगा नौ, माइनस का साइन। देखो तो नौ कभी ग्यारह से कटेगा नहीं कटेगा, तो फिर इसको बोलेंगे यह ग्यारह से विभाज्य नहीं है, ग्यारह से विभाज्य नहीं है, ग्यारह से विभाज्य नहीं है। सी कंप्लीट हो गया। अब डी देखूंगा, डी क्या है, सात सौ एक छः नौ तीन जीरो आठ, ठीक है। तो चलो इसको करते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, सम वाला जोड़ेंगे, जीरो छः तीन आठ, जीरो छः तीन और आठ जोड़ लिया, माइनस बीसम वाला सात है, एक है, नौ है और जीरो है, ठीक है। इसको मैंने जोड़ लिया। अब देखो तो आठ छः चौदह और तीन सोलह माइनस चौदह तीन सोलह होता है, एक सत्रह, सत्रह होता है, सत्रह, सात और एक आठ, आठ और नौ सत्रह, सत्रह में सत्रह जाएगा जीरो, तो जब जीरो भी आ जाए समझो कि ग्यारह से विभाज्य हो जाएगा। तो लिखेंगे यह ग्यारह से विभाज्य है, ग्यारह से विभाज्य है। अब तो आप लोग को बनाने आ ही गया होगा। ई देखो, ई है एक पर कितना जीरो है भाई, ए दो दो चार दो छः है, दो दो चार दो छः, ठीक है। अब देखो तो इसको करते हैं। सबसे पहले आ, सब लिखेंगे हम यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो जीरो को लिखने से कोई प्रॉफिट होगा नहीं। देखो आ, सम क्या है, एक ये है और एक ये है और एक ये है और एक ये है, तो सिर्फ एक तो है इसमें, जीरो लिखने से कोई प्रॉफिट होगा नहीं। और विषम पे क्या है, एक है, तो एक में से एक जाएगा जीरो, यानी जीरो आ गया तो ग्यारह से विभाज्य होगा, यह ग्यारह से विभाज्य है, ग्यारह से विभाज्य है, ठीक है। ई के बाद एफ देखो, एफ है नब्बे ग्यारह और तिरपन, ठीक है। चलिए इसको मैं सॉल्व करता हूँ। तो सबसे पहले कौन सा संख्या लिखेंगे, सम वाला, तो जीरो है, एक है और तीन है, माइनस विषम वाला है नौ प्लस एक और प्लस पाँच, तीन और एक चार, माइनस नौ एक दस और पाँच पंद्रह, ये कितना आ गया माइनस ग्यारह। माइनस ग्यारह से कोई फर्क नहीं पड़ता, ग्यारह तो कट जाएगा ना, तो बोलेंगे यह ग्यारह से विभाज्य है, ग्यारह से विभाज्य है, ये हमारा आंसर। ठीक है, तो प्रश्न संख्या चार भी कंप्लीट हो गया। अब मैं पांचवी प्रश्न को देखूंगा। पांचवी क्या है भाई? निम्नलिखित में रिक्त स्थानों में सबसे छोटा अंक तथा सबसे बड़ा अंक लिखिए जिससे संख्या तीन से विभाज्य हो। अब देखो इसमें प्रश्न संख्या पाँच में ए नंबर में दो प्रश्न है। ठीक है, दो कौन कौन है भैया? एक बार आपको जो प्रश्न दिया है ध्यान देना, छ सात दो चार। अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि सबसे छोटा संख्या लिखो और चेक करो कि तीन से विभाज्य है कि नहीं, तो कौन सा संख्या होगा। और एक बार सबसे बड़ा संख्या लिखो और चेक करो कि तीन से विभाज्य है कि नहीं है। तो मैं कैसे चेक करूंगा, कैसे मेरे को पता? तो पहले आप जानो तीन से विभाजित होने वाले का रूल क्या होता है भाई, सबको जोड़ने पर यदि वो तीन से विभाज्य है तो ये भी संख्या विभाज्य हो जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, इन सबको जोड़ता हूँ, तो छः प्लस सात प्लस दो प्लस चार, ठीक है। तो इनको जोड़ने पर क्या आएगा, देखो तो चार और दो छः, छः और सात तेरह, तेरह और छः उन्नीस। अब उन्नीस में तीन से तो कटेगा नहीं, तो उन्नीस में क्या जोड़ दे छोटी से छोटी संख्या कि हमारा तीन से कट जाए। तो उन्नीस में दो दो जोड़ेंगे, छोटा तो दो ही है ना, दो जोड़ देंगे ना तो काम हमारा हो जाएगा। तो देखो हमने क्या किया, इस दो को हमने जोड़ दिया, क्या किया भाई, दो को जोड़ दिया, तो कितना हो गया। अब दो को जैसे हमने जोड़ दिया तो इक्कीस आ गया। अब ये तीन से क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तो समझो कि हमारा ये तीन से विभाज्य हो जाएगा। ठीक है, अब क्या होगा, तीन से विभाजित हो जाएगा, तो हमने क्या दिया, दो, ये क्या हो गया। अब चलो अगला क्या है, बड़ी से बड़ी, तो पहले इसको क्या करेंगे, जोड़ेंगे, छः सात दो चार। अब देखो तो यहाँ पर क्या जोड़ दिया जाए सबसे बड़ी संख्या, देखो जीरो से लेकर के नौ तक संख्या होती है, तो बताओ उसमें क्या जोड़े। तो इनको जोड़ने पर उन्नीस हुआ था, तो उन्नीस में नौ जोड़ेंगे तो कितना होगा, उन्नीस में नौ जोड़ेंगे, सबसे बड़ी संख्या नौ है ना, उन्नीस में नौ जोड़ते हैं तो नौ नौ आठ अठारह एक एक दो अट्ठाईस। देखो नौ जोड़ने पर भी काम हमारा हो जाएगा, हो जाएगा ना, क्योंकि चार दो छः, छः और सात तेरह, तेरह छः उन्नीस, उन्नीस में आठ जोड़ेंगे तो अट्ठाईस हुआ, तो तीन से कटेगा नहीं कटेगा, लेकिन भाई तीन से नहीं कटेगा, तो आठ नहीं नौ नहीं आठ करो यहाँ पर, यदि आठ जोड़ते हैं तो सत्ताईस आ जाएगा। यानी जब हम इसमें सबसे बड़ी संख्या यदि आठ जोड़ देते हैं ना, आठ, यहाँ पर रेड से इसको बताते हैं कि हमने इसको अलग से किया है, यही आपको भरना था। जब मैंने आठ इसमें जोड़ दिया सबसे बड़ी संख्या, तो फिर क्या आया, सत्ताईस आ गया, सत्ताईस आ गया जो तीन से विभाजित हो जाएगा। बन गया प्रश्न। थोड़ा माइंड लगाना है इसमें, ठीक है। माइंड क्या लगाना है, यदि आपको बनाने आ गया तो समझो कि बहुत आसान है। चलो अब ये देखो, अच्छा पांचवा का बी भी है ना, बी भी है। बी नंबर देखो क्या है, बी नंबर है कि नहीं, बी नंबर ऐसे नहीं है, अब से लिखता हूँ। बी नंबर है, पहले सैंतालीस पैंसठ दिया है, उसके बाद खाली स्थान है और उसके बाद दो है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको भरना है, तो मैं पहले क्या करता हूँ, सबको जोड़ूंगा, चार प्लस सात प्लस छः प्लस पाँच, ठीक है, जोड़ दिया। और इसमें क्या जोड़ दिया जाए, प्लस दो कर दो। यहाँ पर क्या जोड़ दिया जाए कि तीन से विभाजित हो जाएगा। तो पहले क्या करेंगे, इसको जोड़ेंगे, तो चार सात ग्यारह, ग्यारह छः सत्रह, सत्रह और दो उन्नीस, उन्नीस पाँच चौबीस, तो चौबीस तो पहले ही आ गया, यानी चौबीस आया है। मान लो कि इसको जोड़ने पर चौबीस आया, तो चौबीस आ गया तो सीधा हम जान गए कि तीन से विभाजित हो जाएगा, तो इसमें कुछ जोड़ने की जरूरत है ही नहीं, तो आप जीरो भी जोड़ सकते हो। तो मैंने क्या रखा, इसमें जीरो जोड़ दिया, क्योंकि कुछ ना कुछ तो यहाँ पर रखना ही है। तो सबसे छोटी संख्या हमने क्या रखा, जीरो। तो जीरो जैसे हमने जोड़ दिया तो फिर भी चौबीस ही होगा, जो तीन से विभाजित हो जाएगा। तो इसमें आंसर क्या होगा, चौबीस। अब बड़ी संख्या यहाँ पर भरना है, तो पहले क्या करेंगे, इनको जोड़ेंगे, चार प्लस सात प्लस छः प्लस पाँच प्लस दो। अब बड़ी संख्या क्या भर दे कि हमारा काम हो जाए। तो बड़ी संख्या मान लो जोड़ने पर इनको चौबीस आया, चौबीस में नौ जोड़ेंगे तो चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस हो जाएगा काम। तो चौबीस में नौ जोड़ देंगे ना तो काम हमारा हो जाएगा। वो क्या आएगा, तैंतीस। और तैंतीस जब आएगा तो क्या होगा, तीन से विभाजित हो जाएगा। तो देखो पाँच नंबर हमारा प्रश्न कंप्लीट हो गया। अब छः नंबर का ए नंबर देखेंगे। निम्नलिखित में रिक्त स्थानों को ऐसा अंक लिखिए ताकि ग्यारह से विभाज्य हो। चलो अब ग्यारह से विभाज्य को चेक करना है, तो बानवे डॉट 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 तीन सौ नवासी है, ठीक है। तो इसमें देखो कैसे चेक करेंगे भाई, ये थोड़ा कठिन है, ध्यान से देखना होगा, क्योंकि ग्यारह से विभाजित चेक करने के लिए सबसे पहले इवन मतलब सम संख्या को जोड़ करके और विषम संख्या को घटा दिया जाता है। तो हम क्या करते हैं, देखो ये क्या है, सम संख्या है, सम है, और इसके बाद जो आएगा विषम आएगा, फिर ये क्या होगा सम, फिर क्या है ए, विषम, फिर उसके बाद सम। सम संख्या पर देखो हमने रेड कलर लगा दिया है, ये सम है, इसके बाद जो आएगा विषम आएगा, फिर क्या आया सम, उसके बाद क्या आएगा फिर सम। तो मैं विषम वाले सम वाले को पहले जोड़ देता हूँ, दो प्लस तीन अब प्लस नौ, ठीक है। अब माइनस, अब यहाँ देखो विषम वाला क्या है, विषम वाला क्या है नौ है, अब प्लस इसके बाद सम है तो सम तो हमने लिख लिया। अब इसके बाद क्या है विषम, हमें पता नहीं है तो मैं इसको क्या करूँगा ऐसे डॉट डॉट कर दूंगा, प्लस तीन है अब प्लस नौ है, नौ है ना कि आठ है, आठ है यार, आठ है, आठ है, क्या है आठ है, बस यहीं तक खत्म। ओके, एक बार फिर से समझो, बीस सम वाला को हमने देखो यहाँ लिख लिया, देखो ये विषम फिर सम, अगला क्या आएगा विषम, तो विषम नहीं चाहिए हमको सम चाहिए, सम ले लिए, फिर ये विषम फिर सम, तो सम पहले जोड़ लिए, फिर माइनस करना होता है विषम वाला, विषम क्या है नौ है, नौ है, अगला हमें पता नहीं है तो हमने डॉट डॉट कर दिया, उसका अगला पता है ना, मान लो ये विषम फिर सम, फिर ये विषम है तो आठ हमने रख दिया। अब ये वाला चीज़ हमें पता नहीं है तो कैसे पता करेंगे, पहले इसको जोड़ेंगे, नौ तीन बारह, बारह दो चौदह, अब चौदह आया यहाँ पर, कितना आया चौदह, यहाँ पर आ गया चौदह माइनस, अब इसको जोड़ो तो नौ और आठ, आठ नौ कितना हो गया सत्रह ना, नौ और आठ कितना हो गया सत्रह हो गया, तो नौ और आठ सत्रह हो गया, तो मैं क्या करूं, नौ और आठ सत्रह हो गया, तो यदि चौदह में से सत्रह घटाएंगे तो काम होगा नहीं होगा, चौदह में से सत्रह घटाएंगे तो काम हमारा नहीं होगा। तो मैं क्या करता हूँ, सत्रह में यदि, ठीक है, यदि मान लो चौदह में से सत्रह घटाएंगे तो क्या आएगा, ये हमारा आ जाएगा तीन, जो ग्यारह से नहीं कटेगा, और हमें ग्यारह से कटाना ही है, ऐसा संख्या रखें कि जो ग्यारह से कट जाए। तो मैं क्या रखूँ, यदि मैं सत्रह में, यहाँ पर नौ आठ सत्रह हुआ ना, सत्रह में आठ जोड़ देता हूँ तो कितना होगा, सत्रह आठ सात सात चौदह एक पंद्रह, पच्चीस हो जाएगा। अब पच्चीस में से चौदह को घटाऊंगा कितना आएगा, माइनस ग्यारह, तो माइनस ग्यारह भी आएगा तो हमारा काम हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर क्या जोड़ दूँ, आठ जोड़ दूँ, क्या जोड़ दूँ, आठ, आठ। तो देखो जैसे मैंने आठ जोड़ दिया तो पच्चीस हो गया। अब पच्चीस में से इसको घटाएंगे तो कितना आएगा, माइनस ग्यारह। अब माइनस ग्यारह जो आया हमारा काम कर देगा। तो यहाँ पर हमको क्या भरने की जरूरत पड़ गई, आठ। चलो अब ये तो हमारा क्या था, आ, ये बन गया। बी देखो, बी क्वेश्चन है आपका आठ डॉट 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 चौरानवे चौरासी, चौरानवे चौरासी। ये भी देखो वैसा ही बनेगा। पहले इवेन नंबर लिखेंगे, सम संख्या, सम यहाँ पर नहीं है ना, तो मैं उसको ज्यों का त्यों छोड़ देता हूँ डॉट डॉट करके, ठीक है। विषम सम, उसके बाद विषम फिर सम, सम क्या है चार, फिर विषम फिर सम चार, जोड़ दिया माइनस, और वाला आठ है, और नौ है और यहाँ पर आठ है। तो देखो तो इसको जोड़ने पर कितना आया, आठ आठ सोलह, सोलह चौबीस पच्चीस हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या जोड़ दे, देखो तो चार चार आठ, आठ में क्या जोड़ दे, ठीक है, आठ में क्या जोड़ दे कि इसमें पच्चीस में से घटाएंगे तो काम हो जाएगा। तो यदि मैं आठ में पता है कितना जोड़ दे, छः, आठ में छः जोड़ देता हूँ तो क्या हो जाएगा, छः चार चार आठ और छः चौदह, कितना हो गया चौदह। अब चौदह में से चौदह में से पच्चीस घटाओगे क्या आएगा, माइनस ग्यारह आएगा, जो ग्यारह से विभाजित हो जाएगा। तो यहाँ पर छः भरने से काम हो गया और यहाँ पर आठ भरने से एक बार नौ, एक बार जीरो, एक बार आठ, एक बार दो, तो काम हमारा हो गया। आप जो पीछे से प्रश्न संख्या एक और दो पढ़े हो उसी को मिक्स करके क्वेश्चन लास्ट में पूछा गया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को बनाने आ गया होगा। बहुत ही आसान है, बहुत ही अच्छा एक लॉजिक वाला क्वेश्चन है और आपके आगे आने वाले जो कंपटीशन का एग्जाम दोगे वहाँ पर सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। चलो मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.